दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा 10 के NCERT के विज्ञान की किताब से अध्याय एक के अंतर्गत रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न टू करने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। अभ्यास प्रश्न को यदि हम अच्छे से समझेंगे तो पूरे अभ्यास समझने में हमको काफ़ी मदद मिलेगा। तो अभ्यास प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, ऊपर दी गई अभिक्रियाएँ किस प्रकार की हैं। जो ऊपर दी गई अभिक्रिया है ये किस प्रकार की है। नंबर एक संयोजन अभिक्रिया, नंबर दो नंबर बी विस्थापन अभिक्रिया, नंबर तीन सी वियोजन अभिक्रिया और नंबर चार डी विस्थापन अभिक्रिया। कहने का मतलब है ये चार विकल्प दिए गए हैं, चार में कौन सा विकल्प सही है जो ऊपर दी गई अभिक्रिया है। तो इस प्रश्न के माध्यम से हम संयोजन अभिक्रिया को भी समझेंगे, द्विक विस्थापन अभिक्रिया को भी समझेंगे और वियोजन अभिक्रिया को भी समझेंगे और विस्थापन अभिक्रिया को भी समझेंगे। यानी यह प्रश्न हमको चार अभिक्रियाओं के बारे में समझने में हमारी मदद करेगा। तो पहला हमारा क्या है, संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया किसे कहते हैं? संयोजन का मतलब होता है जैसे A plus B, A plus B मिलकर के ए बी बन जाता है, यानी दो दो अभिकारक पदार्थ मिलकर के एक अभिकारक पदार्थ बनते हैं तो क्या होता है, संयोजन अभिक्रिया होती है। तो क्या संयो क्या ऐसी अभिक्रिया होती है, संयोजन अभिक्रिया। लेकिन इसमें क्या है, दो पदार्थ मिल करके दो पदार्थ बन रहे हैं, तो एक बनता तो सत्य होता, लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, एक, एक दो पदार्थ मिल करके पहला पदार्थ दूसरा पदार्थ मिलकर के दो पदार्थ बनते, इसलिए अभिक्रिया असत्य है। अगला है द्विक विस्थापन अभिक्रिया। द्विक विस्थापन अभिक्रिया ऐसे होती है, A B plus B C D, अगला हम इसको समझें सी डी, इस तरह से, और ये क्या करता है, ये इसके साथ हो, हो लेता है और ये क्या होता है, इसके साथ हो लेता है। तो इस तरह से यदि अगली अभिक्रिया हमारा A C plus A A C sorry A A D बनेगा, इसका धन होगा ए डी ए डी और दूसरा बनेगा, और ये हमारा सी था और सी और बी बनेगा सी बी। इस तरह से यदि कोई अभिक्रिया होती, यानी अदला बदली होती, परमाणुओं का अदला बदली होता, मूलकों का अदला बदली होता, तो द्विक विस्थापन अभिक्रिया होती, लेकिन ऐसा इसमें नहीं है, तो ये भी असत्य है। अगला है वियोजन अभिक्रिया। वियोजन का मतलब होता है कोई भी पदार्थ, जैसे ए है, अभिक्रिया करके बी और C, B plus C, B plus C, यानी दो पदार्थ बनते, एक पदार्थ अपक्रिया करके यानी गर्म होके या कोई भी कारण से ठंडा होकर के दो पदार्थ में बदलता तो वियोजन अपक्रिया कहलाती, जो कि यह अपक्रिया ऐसा भी नहीं है। इसमें क्या है, दो प, अभिकारक पदार्थ है तो ये भी असत्य है। अगला है विस्थापन अपक्रिया। विस्थापन अपक्रिया में क्या होता है, विस्थापन अपक्रिया में क्या होता है, ये है एल्युमिनियम क्या करता है, यहाँ फेरस को, लोहे को विस्थापित कर दे रहा है। एल्युमिनियम क्या कर रहा है, लोहे को विस्थापित कर दे रहा है, जो कि देखने में लग रहा है क्योंकि एल्युमिनियम लोहे के साथ विस्थापित कर हटा करके अपनी जगह ले और लोहे को भगा दे रहा है, दूर अलग कर दे रहा है। तो इस तरह देखने से पता चल रहा है एल्युमिनियम लोहे को हटा करके अपना स्थान ले एल्युमिनियम ऑक्साइड बन जा रहा है और लोहा लोहा बेचारा अलग भाग के किनारे हो जा रहा है, यानी विस्थापित कर दे रहा है। यानी यह अपक्रिया देखने से ही पता चल रहा है कि यह विस्थापन अपक्रिया है। इसलिए इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर हमारा होगा डी। इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, डी। तो इस तरह से हमने इस प्रश्न के माध्यम से चार अपक्रियाओं के बारे में समझा।